हेलो फ्रेंड्स, FORMULATOR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का स्वागत है। आपका मैं राकेश कुमार झा। आज इंट्रोडक्शन ऑफ जो हमारा चलेगा वो है operating system fourth sem CSE का। ठीक है, Operating System यानी सिस्टम को कैसे ऑपरेट करना है, और ओएस इसका शॉर्ट फॉर्म हम लोग जनरली रनिंग में ओएस ओएस बोलते हैं, ओएस यानी Operating System। आप ओएस को रनिंग में या फिर ओएस एक अगर कॉमन अगर हम समझे तो आप हमेशा बोलते हैं यार इसका ये ओएस है, ये विंडो 10 ओएस है या विंडो 11 ओएस है, विंडो एक्सपी है या एक्सपी का ओएस Operating System, इन सब के बारे में भी हम जानते हैं। लेकिन Operating System जो डिटेल में अगर हम जाने या Operating System अगर हम इसे आ, एक अच्छे तरीके से समझे as a computer programmer, as a computer science engineer students, ये बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है। ठीक है, आप इसे, आप इसे एक कहें तो एक हल्के में नहीं ले सकते, ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पेपर है और इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। ठीक है, टोटल इसमें आपको 6 मॉड्यूल में बांटा है और बहुत ही अच्छा syllabus B I E B E U ने यानी बिहार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी ने बहुत ही अच्छा ये मॉडल को अच्छे तरीके से बांटा है। ठीक है, टोटल 6 मॉड्यूल यहाँ पे दिया है। पहला मॉड्यूल जो ये हमको बताता है ये कंसेप्ट है, यहाँ पे इंट्रोडक्शन है, मतलब हम अंदर की ओर अब जाने के लिए यानी Operating System को जानने के लिए हम मॉड्यूल 1 से इन करेंगे। कहाँ तक इन करते हुए आएँगे? 6 तक। ठीक है, तो ये जो मॉड्यूल 1 है इसमें क्या करना है, concept of Operating System। What is Operating System? अगर जनरली समझे, it is a mediator between user and hardware या यूजर एंड इंटरफेसेस, ये मीडिएटर है। अगर हम इसे एक डेफिनेशन के रूप में अगर दो लाइन में हमने बता दिया आपको, मीडिएटर वो, वो मीडिएटर जो किसी दो पर्सन को मिला है, यानी आपका दोस्त आपको या और किसी को मिला है, वो क्या होगा? मीडिएटर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि Operating System क्या है? यूजर और हार्डवेयर, हार्डवेयर फॉर व्हाट, कौन? वो आर्किटेक्चर, माइक्रो प्रोसेसर जिसमें सारे बहुत सारे हार्डवेयर होते हैं, वो हार्डवेयर आप छू के आप कोई काम नहीं कर सकते। वो हार्डवेयर को एक्सेस कौन करवाता है कंप्यूटर में और हमारे तक सारा सामने फ्रंट में लेके आता है, वो कौन होता है? वो है ऑपरेटिंग सिस्टम्स के, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम्स जो यहाँ पे अगर हम इसको समझे कि ये कंसेप्ट यहाँ पे दे रहा है, ठीक है, तो इस लिहाज से अगर हम यहाँ पे देखें तो इसके बाद इसका जनरेशन स्टार्ट है। जनरेशंस में ऑपरेटिंग सिस्टम्स के टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम्स का यहाँ पे है, यानी उसका टाइप्स कितने, बहुत सारे ऐसे अगर देखे, देखा जाए तो मल्टी प्रोसेसिंग भी, मल्टी टास्किंग भी ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, और भी इसके अलग टाइप्स भी होते हैं, उस पर भी चलेंगे। ओएस का सर्विसेज, ऑपरेटिंग सिस्टम का सर्विसेज कैसा होगा वहां पे वो चीज देखेंगे। सिस्टम्स कॉल्स है, स्ट्रक्चर ऑफ ओएस लेयर्ड है, मोनोलिथिक है, मैक्रो कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम है, कंसेप्ट ऑफ वर्चुअल मशीन है, case study of Unix and Windows operating system, ठीक है। तो इसमें अब यहाँ पे जो कह रहा है कि case study, case study of Unix and Windows operating system का, उसका भी एक केस स्टडी, हर एक का, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम हो, लिनक्स हो, या फिर एप्पल का अपना एक ऑपरेटिंग सिस्टम, उसका अगर मैक ओएस हम जिसको बोलते हैं, विंडोज का आप ले लो, जितने भी विंडोज के अभी तक ऑपरेटिंग सिस्टम आए उसके का, उसका केस स्टडी अगर देखना है तो वो वहां पे एक, एक मेन टास्क परफॉर्म करता है, जिसके अंदर हम ही मैक्रो कर्नल हो या उसके ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओएस लेयर्ड अगर सिस्टम अगर देखा जाए तो वहां पे वो काम करता है। तो ये हमारा मॉड्यूल वन में ये एक पार्ट है, ओके। अब मॉड्यूल टू से अगर हम इसे देखा जाए तो मॉड्यूल टू में हम क्या है, तीन पार्ट इसे बांटा है मॉड्यूल टू में, process, thread and scheduling, process scheduling, process definition, process relationship, different state. अब जैसे माइक्रो प्रोसेसर में कि प्रोसेस होना, यानी प्रोसेस तो हर एक चीज में, बिना प्रोसेस तो कोई काम नहीं होता है, प्रोसेस तो आप करोगे तभी आगे तक बढ़ोगे, ठीक है। हम अभी खड़े हैं, प्रोसेस करेंगे तो आगे बढ़ेंगे, तो प्रोसेस का रिलेशनशिप वहां पे देखना, देखा जाएगा। प्रोसेस स्टेट यहाँ पे किस किस, किस स्टेट पर प्रोसेस अभी पहुंचा है हमारा, आप कोई फाइल आगे बढ़ा दिए तो आपका फाइल कहां तक गया, आप स्टेटस ट्रैक करते हो ना अपने, तो वो चीज यहाँ पे देखा जाता है। प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक पीसीबी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके सेमेस्टर्स एग्जाम के लिए, ये वीवीआई है। प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस आएगा ही, आता ही आएगा, ठीक है, आएगा ही। और नेक्स्ट है इसमें कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग के लिए यहां पे देखना है इसमें।
उसके बाद आता है थ्रेड। थ्रेड क्या है? एक एरर्स पार्ट को देखना इसमें जाता है। जो वेरियस थ्रेड आ, आ गया या मल्टी थ्रेडिंग है, जिसमें एक, एक अपना एरर को जनरेट कराना, अपने एरर्स को एक परफॉर्म कराना, Operating System से कैसे वो परफॉर्म होता है, ये चीज हम यहाँ थ्रेड में देखेंगे। प्रोसेस शेड्यूलिंग में foundation and scheduling objective, type scheduler, कैसे शेड्यूल होता है प्रोसेस। जैसे कोई काम अगर आप करते हो तो शेड्यूल बनाते हो ना, हमें मेरा ये आज का शेड्यूल है, मुझे यहाँ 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 जाना है, ठीक है, तो यानी वो आपका प्रोसेस का शेड्यूलिंग हुआ, यानी आप उस तरह से ऐसे ऐसे जाओगे। तो उसी तरह कंप्यूटर में भी जो वर्क होता है उसका क्या होता है, एक शेड्यूल होता है। हर एक शेड्यूल, चाहे वो आ, आ, किसी भी तरह करो, फर्स्ट आओ तो फर्स्ट पाओ, लास्ट आओ फर्स्ट पाओ, तो इस टाइप का जो जितने भी काम हैं वो क्या है, शेड्यूल होता है, ठीक है। तो उसी में Operating System में कैसे वो शेड्यूल मेंटेन होता है उसके बारे में यहाँ पे हम जानेंगे। Okay, module three inter process communication, ये भी एक इंपॉर्टेंट आपका मॉड्यूल थ्री है, ठीक है, जिसमें criteria section, race condition, mutual exclusion, hardware solution, strict, strict alternation है, पीटरसन सॉल्यूशन है, प्रोड्यूसर है, सीमाफोर्स है, काउंटर्स, मॉनिटर मैसेज पासिंग, ये सब जितने भी हैं ये एक तरह से Operating System जब काम कर रहा होता है तो कैसे एक इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशंस होते हैं, थर्ड पार्टी से भी कनेक्ट होता है। Operating System तो सबको हैंडल करता है ना। आप अगर इन कोई बाहर से डिवाइस को लगाओ, जो इंटरनल है एक्सटर्नल है, उन सबको वो हैंडल करता है। तो उन सब में कैसे मेमोरी को मैनेज करना, मेमोरी में रीड और राइट को परफॉर्म कराना, कैसे उस चीज को एक्टिव कराना होता है, कैसे हम सीमाफोर्स कंडीशंस हैं वो सबको हम लगाते हैं, ये हम उसमें डिटेल में जानेंगे, ठीक है। मॉड्यूल फोर में अगर आ गए तो डेडलॉक यहाँ पे ये हमारा मेन पार्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये डेडलॉक। जो यहाँ पे हमने सेमाफोर्स के बारे में ही देखा, सेमाफोर्स हो या फिर और भी एक आता ये कंडीशंस आते हैं जिसमें जिसके अंदर डेडलॉक को प्रिवेंट करना, यानी डेडलॉक वो सिचुएशन है जब आपका कंप्यूटर बहुत ही थका हुआ है, यानी आप काम करते करते अगर काम कर रहे हो, करते करते एकदम आप बेसुध गिर पड़े तो वो आपका क्या है, डेडलॉक सिचुएशन है। उसी तरह कंप्यूटर भी क्या है, काम आप उससे करवा रहे हो, करवा रहे हो, मल्टी प्रोसेस उसके साथ आप इंटर कर दे रहे हो, तो वो एक समय में क्या होता है, हैंग करता है सिस्टम। तो this hang is called a deadlock. वहां पे क्या है, डेडलॉक हो जाता है। ये ऐसा नहीं कि डेडलॉक को हम प्रिवेंट नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कि डेडलॉक को हम अवॉइड नहीं कर सकते, कर सकते हैं, लेकिन कैसे होगा उस सब चीज को लेके यहाँ पे डेडलॉक है, डेडलॉक प्रिवेंशन है, कैसे इसे रोक सकते हैं, एंड डेडलॉक अवॉइडेंस है, जिसके अंदर bankers algorithm, deadlock detection and recovery के ये हमें इसमें पढ़ना है, ठीक है। और मॉड्यूल फाइव और सिक्स में जो है, मॉड्यूल फाइव और सिक्स को अगर हम यहाँ पे देखें तो मॉड्यूल फाइव में मेमोरी मैनेजमेंट और वर्चुअल मेमोरी, इस फाइव में पूरा मेमोरी मैनेजमेंट है, जिसमें आपका एड्रेस मेमोरी लोकेशन होगा, कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन होगा, या इंटरनल एक्सटर्नल फ्रैगमेंटेशन होगा, पेजिंग है, सेगमेंटेशन है। वर्चुअल में आपका हार्डवेयर कंट्रोल स्ट्रक्चर है, first in first out, second chance है, ये सब जितने भी हैं आपका मेमोरी मैनेजमेंट और वर्चुअल मेमोरी में यहाँ पे डील करना है। जो सो सारा जो होगा वो मेमोरी बेस्ड होगा, ठीक है। जितने भी आप मेमोरी आप काम होता है मेमोरी पे, उस पे बेस्ड है। एंड द लास्ट जो मॉड्यूल सिक्स आपका रहेगा वो है फाइल से रिलेटेड सारा काम होगा, कैसे Operating System फाइल को मैनेज करता है, जिसमें फाइल टाइप्स हैं, फाइल ऑपरेशन है, डायरेक्टरी स्ट्रक्चर्स हैं, कैसे डायरेक्टरी बना जाता है, फ्री स्पेस को कैसे मैनेजमेंट करते हैं, मेमोरी मेमोरी में फाइल कैसे मैनेज होता है। आप अपने लैपटॉप में देखते होगे फोल्डर वाइज सारा वो ऑटोमेटिक अरेंज होते रहता है, किस वे में टाइल्स में रखना है, थंबनेल में रखना है, कैसे मेमोरी में उसे सजाना है, ये सब चीज हम इसमें देखेंगे मॉड्यूल सिक्स में, ठीक है। तो टोटल आपका मॉड्यूल छह तक ये हमारा सेगमेंट पूरा रहेगा, जिसमें मॉड्यूल वन से स्टार्ट कर मॉड्यूल सिक्स तक चलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका पेपर रहेगा, बहुत ही कंप्यूटर साइंस वालों के लिए ये एक इंपॉर्टेंट पेपर है, टोटली थ्योरी बेस्ड पेपर है। नो कोई भी इसमें कोई छोटा कहीं कहीं थोड़ा मैथमेटिकल टर्म आता है जहां पे हम टर्न अराउंड टाइम निकालना है, वेटिंग टाइम निकालना है, इन सब के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे थोड़ा बहुत मैथमेटिकल टर्म में। लेकिन फुल्ली पूरा ये एक थ्योरेटिकल बेस्ड कंसेप्ट है, लेकिन फिर भी ये थ्योरेटिकल में बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, ठीक है। तो आज ये हमारा इंट्रोडक्शन था सिलेबस का, Operating System का। अब हम नेक्स्ट से इसका हम मॉड्यूल वाइज लेक्चर स्टार्ट करेंगे और आपके सामने इसे हम एक अच्छे मॉडल वाइज हम प्लेटफॉर्म पे लेके हुए आएँगे, ठीक है? तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। और एक बार फिर आप लोग से एक रिक्वेस्ट, आप लोग FORMULATOR के ऐप को और अपने फ्रेंड तक उसे पहुंचाएँ, उसे फ्रेंड को बोलें ऐप को डाउनलोड करें। आपको हर एक सेम का वन से लेके एट सेम का कोई भी ब्रांच का मॉडल वाइज सब्जेक्ट वाइज पूरा एक वेल मेंटेन्ड आपको अरेंजमेंट में आपको ऐप में मिलेगा। आप उसमें कुछ कंटेंट को आप देख के पढ़ सकते हैं, बाकी आप उस ऐप को डाउनलोड करेंगे तो और, और जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है? तो चलिए फिर मिलते हैं Operating System के नए लेक्चर सीरीज में, जिसमें हम आपको मॉड्यूल वाइज स्टार्ट करेंगे। पहला मॉड्यूल रहेगा इंट्रोडक्शन ऑफ Operating System।